Massive sell off in crypto currencies, crypto market में हाहाकार। क्या वजह है जो क्रिप्टो करेंसीज धराशायी हो गई हैं? क्या वो मुख्य वजह है जिसकी वजह से चारों तरफ सेल ऑफ देखने को मिल रहा है? गाइस, ये कुछ क्रिप्टो करेंसीज आपके सामने मैं लगा रहा हूँ। ट्रेडिंग व्यू वेबसाइट को मैं यूज कर रहा हूँ, ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम को, जिसपे बहुत अच्छा डेटा अवेलेबल है, फ्री अवेलेबल वेबसाइट है। तो मेरी तरह आप भी जब घर पे बैठे हैं, सैटरडे संडे का फायदा उठाइए, थोड़ी सी रिसर्च करने की कोशिश कीजिए। रिसर्च करना बहुत ही आसान है। मैं चाहता तो इसको पी पी टी की तरह कंपाइल कर सकता था, बट आपको मालूम है मैं हमेशा चाहता हूं कि मेरे व्यूअर, जैसे मैं एनालिसिस करता हूं, जैसा डेटा मैं कंपाइल करता हूं, जहां से डेटा मैं देखता हूं, आपको वो सब चीजें वैसी की वैसी बताऊं, ताकि और आपको भी रिसर्च करनी आ जाए। चलिए देखते हैं क्या हाल है। ये कुछ क्रिप्टो करेंसीज आपके सामने। दोस्तों, क्रिप्टो करेंसी के ऊपर मेरा ये पहला वीडियो है, बट मुझे लगा कि this is the need of the hour. मुझे uh, बहुत सारे व्यूअर्स हैं जो मुझे मैसेज कर रहे थे, सर क्रिप्टो के ऊपर वीडियो डालिए, क्रिप्टो के ऊपर वीडियो डालिए। चलिए देखते हैं कि हाल क्या है। इस वीडियो में पूरा देखेंगे कि कौन कौन सी क्रिप्टो करेंसीज कहां कहां ट्रेड कर रही हैं, किस लेवल पे ट्रेड कर रही हैं। कोशिश करेंगे देखने की उसकी वजह क्या है और हमें क्या करना चाहिए। ये एक इंपॉर्टेंट एडवाइस रहेगी इस वीडियो के अंत पे, तो प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप डिसाइड कर सकें। डिसीजन लेने में शायद मैं आपकी हेल्प कर सकूं कि हमें क्रिप्टो करेंसीज में अगर आपकी पोजीशंस है, चाहे वो बी टी सी हो, चाहे इथेरियम हो, चाहे डोजी कॉइन हो, चाहे कोई भी कॉइन हो, अगर आप क्रिप्टो करेंसीज में ट्रेड करते हैं या निवेश करते हैं तो ये वीडियो आपके जरूर काम का है। गाइस, ऊपर से अगर लिस्ट उठा के देखी जाए, bitcoin, Ethereum, Tether, Binance coin, U S D coin, Cardano, Hex, Solana, Solana बहुत ही फेमस हुआ आज की डेट में, X R P, Terra, Polkadot, Dogecoin, तो बहुत सारी करेंसीज हैं आपके सामने। देखिए इनकी लेटेस्ट परफॉर्मेंस अगर देखने की कोशिश करें, इस पूरे साल की परफॉर्मेंस देखने की कोशिश करें, अगर हम बात करें बिटकॉइन की, तो बिटकॉइन का जो आज का चेंज है वो आज तीन परसेंट के आसपास वो आज भी डाउन है। पिछले एक हफ्ते में अठारह परसेंट माइनस हो चुका है। पिछले एक महीने में ऑलमोस्ट चौबीस परसेंट के आसपास वो गिर चुका है। पिछले तीन महीने में बयालीस परसेंट का सेल ऑफ, सोच सकते हैं तीन महीने में बयालीस परसेंट का सेल ऑफ आपका अगर इस कॉलम पे देखा जाए बिटकॉइन में हो चुका है। इथेरियम के अंदर में चालीस परसेंट का सेल ऑफ है, टीदर फ्लैट है, बिनांस कॉइन को देखा जाए तो छब्बीस परसेंट का सेल ऑफ है, कॉर्नाडो में इक्यावन पॉइंट छह नौ परसेंट का सेल ऑफ है। और अगर और भी किसी के ऊपर नजर डालने की कोशिश की जाए तो हाल अच्छे नहीं है। एक्स आर पी को देखा जाए पैंतालीस परसेंट का सेल ऑफ है। टेरा इंक्रीज होता दिखाई दिया है पिछले तीन महीने में, बट हाल फिलहाल एक महीने में ये सब गिरे हुए दिखाई दे रहे हैं। पिछले एक महीने का अगर हाल देखा जाए तो ये सब के सब माइनस में है, सब माइनस में है। तीस परसेंट, पैंतीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पिछले तीन महीने में इक्यावन परसेंट, इकतालीस, इक्यावन हो गया ना। मतलब पिछले एक महीने से सेलिंग चल रही है, आपको समझ में आना चाहिए। अगर ईयरली परफॉर्मेंस की बात देखी जाए तो ईयरली क्या गेन हुए थे, हैक्स ने दो हज़ार परसेंट के आसपास की रिटर्न दी, सोलाना ने two thousand seven hundred twenty one percent की रिटर्न दी। आ, मतलब लोग लखपति करोड़पति हो गए क्रिप्टो करेंसीज के अंदर में। बट गाइस एक बात बताइए, जिस चीज का कोई अंडरलाइन नहीं है, जिस चीज के पीछे कोई फैक्ट नहीं है, कोई बेस नहीं है। मैं हमेशा से कहता आया हूं कि आपको इन्वेस्टमेंट वहां करना चाहिए जहां कोई बेस हो। फॉर एग्जांपल, आप हिंदुस्तान लीवर का एक शेयर खरीदते हैं तो आपको मालूम है हिंदुस्तान लीवर क्या करती है। टी सी एस का शेयर खरीदते हैं, टी सी एस क्या करती है। अगर कंपनी बर्बाद हुई, कंपनी काम धंधे बर्बाद होंगे तो वो शेयर मार्केट में आपको रातों रात घाटे होंगे, आपका पैसा बर्बाद हुआ। नहीं तो अगर आपने अपना पैसा निवेश किया अच्छी खासी स्टडी के बाद में, तो स्टॉक मार्केट आपको नुकसान उतना नहीं देगी। But crypto currencies is all virtual currencies. किसी कंट्री में इसको एक्सेप्टेंस है, किसी कंट्रीज में इसकी एक्सेप्टेंस नहीं है। इसकी लीगैलिटीज के ऊपर हमेशा से डाउट चलते रहते हैं। बहुत से कंट्रीज इसको as a mode of money exchange accept करती है, को बहुत से कंट्रीज इसको नहीं मानती है। तो ये जद्दोजहद, ये डिबेट हमेशा से चलती रहेगी। तो हमेशा से ये जो डर है कि कभी भी फॉल हो जाना या कभी भी अचानक से शॉर्ट पोजीशंस का कवर हो जाना, बहुत ही बड़ी स्पाइक आ जाना, क्रिप्टो करेंसीज में हमेशा से ये सब चलता रहेगा। तो जिसकी हार्ट बीट में दम हो, जिसमें मजबूती हो ये सब झेलने की वो ताकत हो, तो वो क्रिप्टो करेंसीज में काम करे, ट्रेड करे। नहीं तो मेरे हिसाब से इक्विटी मार्केट से शानदार कुछ भी नहीं है। चलिए, मैं यहाँ पे क्रिप्टो करेंसीज के लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो इक्विटी को बाद में बात करेंगे, हम क्रिप्टो करेंसीज की ही बात करते हैं। तो जितनी भी करेंसीज आपने देखी हैं अभी, चाहे वो बिटकॉइन हो, सबसे बड़ा सवाल है कि आप बिटकॉइन क्रैश हो जाएगा क्या, और क्रैश होगा क्या, हमें इसमें से बाहर आ जाना चाहिए। एक साल में बिटकॉइन ने पिछले एक साल में सिर्फ नौ परसेंट की रिटर्न दी है, आप सोच के देखिए। और इथेरियम ने छियानवे परसेंट की रिटर्न दी है, बिनेंस कॉइन ने सात सौ बावन परसेंट की रिटर्न दिया है, कॉर्नाडो ने एक सौ पचानवे, हेक्स ने दो हज़ार दो सौ चार, सोलाना ने दो सात दो एक परसेंट के आसपास के। और अब जो है पिछले एक हफ्ते का जो चेंज है अठारह परसेंट, सत्ताईस परसेंट इथेरियम टूटा हुआ है, बिनेंस थर्टी परसेंट टूटा है, कॉर्नाडो सत्ताईस परसेंट। और आज का जो चेंज है, आज भी बिटकॉइन तीन परसेंट गिरा हुआ है, Ethereum five point eight four percent अभी भी गिरा हुआ है, बिनेंस नाइन परसेंट हाफ हो गया, कॉर्नाडो एट परसेंट, सोलाना बारह परसेंट के आसपास। गाइस, ये क्यों हो रहा है, ऐसा क्या है क्रिप्टो करेंसीज के अंदर में जो इतना बड़ा सेल ऑफ इसके अंदर है, इसकी कुछ वजह है। चलिए डेटा कहां से ले, ले रहा हूं, न्यूज किस कौन सी न्यूज को ट्रस्ट कर रहा हूं, क्योंकि ये बहुत ही ट्रस्टेड वेबसाइट है जिसको मैं ट्रस्ट करने की कोशिश कर रहा हूं। जो आपसे शेयर कर रहा हूं वो है हमारी बहुत ही अपनी सी एन बी सी की वेबसाइट, जिसका मुझे लिंक आया, मैंने उसको स्टडी किया, मुझे लगा आपसे इसको शेयर करना चाहिए। इसका हेडिंग ही बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही इंटरेस्टिंग हेडिंग है इस न्यूज का। एक्सप्लेन, किसने एक्सप्लेन किया है, why bitcoin, ether and other crypto currencies crashed on Friday. क्यों क्रैश हो रही है गाइस, थोड़ा सा इसकी समरी को देखने की कोशिश कीजिए। Bitcoin is currently trading at thirty-five thousand seven hundred U S dollars, even when trading activities has picked up significantly, indicating a mass sell-off in progress. The coin is down over forty percent from its all-time high of sixty-nine thousand dollars. Guys, लोगों को लगता है ला एक लाख डॉलर क्रिप्टो करेंसी हो जाएगी, दो लाख डॉलर क्रिप्टो करेंसी हो जाएगी, हो सकती है, कुछ भी मालूम नहीं है, जिसका कोई अंडरलाइन नहीं है, जिसका कोई बेस नहीं है, फंडामेंटल्स नहीं है, सिर्फ टेक्निकल्स टेक्निकल्स है। टेक्निकल्स भी फेल हो जाते हैं ऐसी चीज़ों के बेसिस पे, क्योंकि जहां फंडामेंटल्स काम नहीं करते वहां टेक्निकल्स भी फेल हो सकते हैं। तो यहाँ पे मैसिव सेल ऑफ की रीजन क्या है वो देखने वाली बात है। चलो स्टडी करते हैं कि ये क्यों क्रैश कर रहा है, इस क्रैश के पीछे की वजह क्या है। देखिए आ, सभी करेंसीज डाउन हुई हैं, पूरा ज़रा पढ़ने की कोशिश नहीं करें क्योंकि हमने देख लिया है, बट ट्रिगर क्या है, what is the trigger, what is the catch. हमारे सामने एक बहुत ही बड़ी न्यूज है। The main cause behind the latest route is believed to be proposal by the Russian central bank to ban crypto currency. Guys इस पे ध्यान रखिए, जो रशियन सेंट्रल बैंक है उसने प्रपोजल दिया है कि क्रिप्टो करेंसीज को रशिया में, रशियन टेरिटरी में बैन कर दिया जाए। अब रशियन टेरिटरी इतनी बड़ी है क्या? बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूज को आगे पढ़ने की कोशिश करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि ये बैन अगर रशिया लगा देती है रशियन टेरिटरी के अंदर में तो ये कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, कितना ज्यादा घातक हो सकता है क्रिप्टो करेंसी के लिए, समझ लीजिए। इसके पीछे की वजह क्या है? It is due to the risk that crypto currencies possesses of financial stability. जी हां, अगर किसी गवर्नमेंट के अंदर में उसकी अपनी करेंसी, फॉर एग्जांपल यू एस में हम यू एस डी की बात करते हैं, यूरोप में यूरो की बात करते हैं, इंडिया में रुपी की बात करते हैं, अगर हमारी ट्रेडिंग रुपी से ज्यादा क्रिप्टो करेंसी में होने लग जाए, अगर अमेरिका की ट्रेडिंग, अमेरिका की सारी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस यू एस डी को छोड़ के क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन में ट्रेड होने लग जाए, यूरो को छोड़ के यूरो से सारा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी अगर मान लीजिए ट्रांसफर हो जाता है क्रिप्टो करेंसीज की तरफ पे, तो कितना बड़ा रिस्क है एक कंट्री के लिए। कंट्री इंसॉल्वेंट हो सकती है अगर सारा पैसा वहां रूट हो जाता है। मतलब कंट्री की अगर अपनी खुद की करेंसी डी वैल्यू हो जाती है, जी हाँ, डी वैल्यू होने के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं, इसलिए चाइना ने क्रिप्टो करेंसी के ऊपर पूरा पूरा बैन लगा दिया था, पूरा पूरा बैन वो प्रिवेल करते हैं अपनी करेंसी को बचाने के लिए। तो अगर रशिया ये सोच रही है कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी खतरे में है तो ये बहुत बड़ी सोचने वाली बात है गाइस। तो मेरे हिसाब से पहले भी हुआ था कि पहले भी use of token was banned in Russia, पहले भी उसको पेमेंट की तरह यूज करना बैन कर दिया गया था। तो ये रिस्क दोबारा से है कि हो सकता है कि यहाँ पे क्रिप्टो करेंसीज को बैन किया जाए। तो सबसे बड़ा रीजन नंबर वन रहा रशिया का मूवमेंट बैन कराने की तरफ उसको प्रोसीड करना, वो सोच रहे हैं इसको बैन कराने के लिए। दूसरा सबसे बड़ा रीजन जो फेडरल रिजर्व है, फेडरल रिजर्व हो सकता है इंटरेस्ट रेट को हाई करे बार बार, मार्च तक कई बार, मल्टीपल टाइम मल्टीपल टाइम अगर वो इंटरेस्ट रेट हाई करेंगे तो आपको मालूम है जब यू एस में इंटरेस्ट रेट्स हाइक होते हैं तो बहुत जगह से सेल ऑफ आते हैं, पैसा यू एस बॉन्ड मार्केट में जाने लगता है, वहां पे इक्विटी से निकलता है, करेंसी से निकलता है, बाकी किसी भी इन्वेस्टमेंट एसेट से पैसा निकल के बॉन्ड बॉन्ड की तरफ जाने लगता है। बॉन्ड की यील्ड जब हाई हो जाती है, रेट ऑफ इंटरेस्ट वहां हाई मिलने लगते हैं, तो सेफेस्ट एसेट की तरफ जाने लगते हैं। लोगों को लगता है इन्फ्लेशन बहुत हाई हो गई है तो बॉन्ड यील्ड बढ़ा दी जाती है, तो जो इक्विटी मार्केट्स है वहां से सेल ऑफ होकर पैसा निकल के बॉन्ड की तरफ जाने लगता है, डेट मार्केट की तरफ शिफ्ट होने लग जाता है। तो ये एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है कि यू एस फेडरल रिजर्व आने वाले टाइम पे हो सकता है multiple time rate of interest को हाई करे। तो ये यस सेकंड बहुत बड़ी वजह है जो क्रिप्टो करेंसीज और इक्विटी में भी सेल ऑफ की वजह ये देखी जा रही है, सोची जा रही है।
तीसरी वजह, तीसरी सबसे बड़ी वजह है वॉल स्ट्रीट। एक्सपर्ट्स का मानना यह भी है कि इन दिनों जो बिटकॉइन है वो कहीं ना कहीं पॉजिटिवली कोरिलेट हो गया है वॉल स्ट्रीट के साथ में, इक्विटी मार्केट्स के साथ में। तो अगर वॉल स्ट्रीट्स बढ़ने लगती हैं तो क्रिप्टो करेंसीज भी बढ़ने लग जाती हैं। जब वॉल स्ट्रीट्स में सेल ऑफ आ रहा है तो यहाँ पे पैरेलली वहां पे भी सेल ऑफ आता दिखाई देता है। तो growing correlation between the traditional market with the cryptocurrencies is possibly the one of the reasons कि यहाँ पे भी एक सेल ऑफ आ रहा हो। उसके बाद जो वजह दिखाई देती है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जो लिवरेज लेते हैं। जी हाँ, बहुत सारे ब्रोकर्स हैं पूरे वर्ल्ड में जो आपको बहुत लिवरेज देते हैं। मतलब बेसिकली कल ही मेरी एक ऑस्ट्रेलिया के क्लाइंट से बात हुई थी कि वहाँ पे नाइन्टी नाइन्टी परसेंट तक के एक्सपोजर मिल जाते हैं। मतलब अगर आपने सौ रुपये दिए हैं तो आपको वापस आ, उसके अगेंस्ट में नाइन्टी रुपीज और लिवरेज मिल जाते हैं। उससे भी ज़्यादा पोजीशंस आप बना सकते हैं अगर आप ट्रेडर हैं, स्कैल्पर्स हैं। तो बेसिकली जो लिवरेज पोजीशंस होती हैं, अगर मान लो एम टू लॉसेज आएंगे तो पोजीशंस कटेंगी, तो पोजीशंस कटती हैं तो मार्केट रेट पे काटी जाती है। कोई भी बिड लगा के पोजीशंस को नहीं करता, चाहे वो कोई भी अंडरलाइंग हो, चाहे इक्विटी हो, चाहे क्रिप्टो करेंसीज हो, करेंसीज हो, चाहे कमोडिटीज हो। तो जब पोजीशंस में सेल ऑफ आएगा, लिवरेज की पोजीशंस को काटा जाएगा तो एक मैसिव सेल ऑफ आता है। ये भी एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है क्रिप्टो करेंसीज के सेल ऑफ की। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखने की कोशिश कीजिए, इंपैक्ट एंड आउटलुक। ये इसको पढ़ते हैं, पूरा लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं ताकि बहुत ही इंटरेस्टिंग हमें एक चैप्टर समझ में आएगा कि despite the negative signalling from the Russian government, वहां से नेगेटिव सिग्नल आ रहे हैं कि वो बैन करने की सोच सोच रहे, कोशिश करें। Avoiding of the legal status had meant the Russia had quickly become the one of the biggest crypto adopters in the world. Ban करने की कोशिश कर रहे हैं पर वहां पे लीगल स्टेटस है उसको, जिसके लिए चाइना ने बैन तो कर रखा है क्रिप्टो करेंसी को, उसके रिजल्ट की वजह से चाइना ने जब बैन किया था तो चाइना के बैन की वजह से Russia had become the third largest, mind me, please read out this, third largest Bitcoin mining hub in the world. तो third largest mining hub in the world अगर रशिया है, और अगर वो इसकी ट्रेडिंग को, इसकी इन्वेस्टमेंट को, इसकी डीलिंग को अगर बैन करने की सोच रहे हैं, अगर वो ऐसा मोशन पास करने की कोशिश कर रहे हैं या ऐसा रिक्वेस्ट किया जा रहा है सरकार का कि इसको बैन किया जाए, तो भाई मेरे हिसाब से बड़ी डेंजर सिचुएशन है। थर्ड लार्जेस्ट कंट्री से अगर सेल ऑफ आएगा तो बाजार ऐसे ही गिरेगा, बाजार कभी भी ऐसे ऐसे नहीं जाएगा। ये देखिए चार्ट को अगर देखने की कोशिश करें तो ये मैसिव सेल ऑफ है, this is a straight sell off. तो यहाँ पे बाजार ने एक हाई तो लगाया था सिक्सटी नाइन थाउजेंड के आसपास में, बट उसके बाद से सिक्सटी नाइन थाउजेंड से थर्टी फाइव थाउजेंड, मोटा मोटा फोर्टी परसेंट का sell off. Is it a correction? हम करेक्शन तो वहां कहेंगे जहां पे कोई अंडरलाइंग हो, कोई फंडामेंटल्स हो, लग रहा है कुछ ट्रांजिशंस है, कुछ सेक्टर चेंज हो रहा है, एफ आईज निकल रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। बट ये क्रिप्टो करेंसीज के अंदर में ये भी माना जाता है कि it is a threat to the nation. हो सकता है इसके थ्रू टेररिस्ट फंडिंग हो रही हो, इसके थ्रू ऐसी इलीगल एक्टिविटीज हो रही हो जो गवर्नमेंट के काबू में ना हो, क्योंकि क्रिप्टो करेंसीज पूरा पूरा जो सेगमेंट है वो आ, हमारा ब्लॉकचेन के ऊपर ट्रेड करता है, और ब्लॉकचेन एक ऐसा सिक्योर मीडियम है कि वहां पे किसी की डेटा किसी से शेयर नहीं हो सकते, किसने कहां किसको पैसा ट्रांसफर किया, वो ब्लॉकचेन एक बहुत ही सिक्योर मीडियम है। तो यहाँ पे जो टोकन ऑफ एक्सचेंज होता है ब्लॉकचेन के थ्रू में, जो क्रिप्टो करेंसीज हम अल्टीमेटली इसको हम कहते हैं, चाहे बिटकॉइन हो चाहे कोई भी हो, ये बहुत ही रिस्की मॉडल हो जाता है किसी भी गवर्नमेंट के लिए कि अगर अगर उस देश में अपनी करेंसी से ज्यादा अगर ट्रेडिंग क्रिप्टो करेंसीज में हो रही है, उसको ज्यादा medium of exchange, medium of acceptance अगर माना जा रहा है, मोड ऑफ एक्सेप्टेंस माना जा रहा है ट्रांजैक्शंस के लिए, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के लिए, तो it becomes very very risky कि हो सकता है वो पैसा गलत हाथों में चला जाए। तो guys these are the concern, these are the main concerns why there is a big sell off in the crypto currencies market. चलिए सलाह पे बढ़ते हैं। सलाह क्या है? क्रिप्टो करेंसीज अच्छे हैं बुरे हैं मैं नहीं कहना चाहूंगा, ये आप डिसाइड कीजिए, क्योंकि क्रिप्टो करेंसीज के मैं फेवर में पर्सनली कभी भी नहीं रहा हूं। बट हाँ, इन्वेस्टमेंट के हिसाब से लोगों ने बहुत पैसा बनाया है, लोगों ने आ, किसी को भी नॉलेज नहीं है, विदाउट नॉलेज ही जिसने भी पैसा बनाया बनाया, सब तुक्के में पैसा बनाया, सब लोगों ने बोला इसने लिया तो मैं भी लेके देखता हूँ। बहुत ही स्पार्कलिंग सा एक इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट सबके सामने आया तो सबने लगाया। किसी ने दो सौ रुपए के भाव पे, दो सौ डॉलर के भाव पे बिटकॉइन पे ट्रेड किया, किसी ने दो हजार डॉलर पे भी लगाया, किसी ने चालीस हजार पे भी लगाया, किसी ने साठ हजार डॉलर पे भी पैसा लगाया, ये एक्सपेक्ट करते हुए कि एक लाख डॉलर हो जाएगा, दो लाख डॉलर हो जाएगा। गाइस आप एक चीज समझ लीजिए, मैं फाइनेंशियल मार्केट्स में बीस साल से हूं, ऐसी कोई भी इन्वेस्टमेंट क्लास नहीं है जो हर साल आपको हजार, दो हजार, पांच हजार परसेंट रिटर्न निकाल के देगी। बैंक एफ डीज अगर आपको पांच से छह परसेंट दे पाते हैं तो बहुत ही कंजर्वेटिव है, सबसे कम आपको रिटर्न साल की डेट में सेविंग अकाउंट्स में या एफ डीज में आ रहा है। उससे ज्यादा अगर आपको चाहिए तो एन पी एस में जा सकते हैं, है ना, बहुत सारी ऐसी पी पी एफ में जा सकते हैं, सात साढ़े सात परसेंट के आसपास आपको वहां पे annual compounding rate of interest आपको मिल जाता है। इक्विटी मार्केट एक ऐसी मार्केट है जहां पे हर साल आप अच्छे से बीस, बाईस, पच्चीस परसेंट की कंपाउंडिंग कर सकते हैं, जो बहुत ही शानदार होती है। बट हर साल हजार, दो हजार, पांच हजार परसेंट की एक्सपेक्टेशंस करना, it is absolutely irrelevant, impractical. लालच है, बहुत ही खराब लालच है। मैं हमेशा से कहता हूं लालची होना अच्छा है, बट ये इतना खराब लालच होना डेंजरस है गाइस। गाइस पैसा आपके बच्चे की तरह से है, जैसे अपने बच्चे को आप खुद पालते हैं, अपने पैसे को भी खुद पालना सीखिए, संभालना सीखिए। अगर आप ऐसे ऐसे इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज की तरफ जाएंगे, मैं क्रिप्टो करेंसी के अगेंस्ट बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ, जिसको लगाने लगाए, मेरे हाँ करने से ना करने से दुनिया इसमें इन्वेस्टमेंट करना या करना स्टार्ट नहीं कर देगी, ना मेरे कहे से इसमें इन्वेस्टमेंट छोड़ देगी। आपका अपना चॉइस है, अपने अपनी विल है, अपनी अपनी सोच है, अपनी अपनी रिस्क एपेटाइट है, जैसा आपको आप मन करे कर सकते हैं। अगर मुझसे पूछा जाए तो मैं इसमें कोई मेरी जीरो इन्वेस्टमेंट है, बट अगर मान लो कोई मुझसे पूछे सर कितना इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, तो मैं कहूँगा not more than five to ten percent of your capital. अगर आप रिस्क एपेटाइट आपको बहुत हाई है तो पांच से दस परसेंट आप इसमें पैसा लगा के देखिए, ठीक है। कभी कभी कोई भी चीज आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स दे सकती है, you never know. But अगर ऐसे ऐसे बैन इंपोज हो जाते हैं तो ये जो हाल आज हो रहा है, this can further broaden, ये आगे और जा सकता है, ये सेल्फ आगे और भी कंटिन्यू कर सकता है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप अपनी हार्ड अर्न मनी को हंड्रेड परसेंट क्रिप्टो करेंसीज में इन्वेस्ट ना करें, वो पैसा लगाने की कोशिश करें जिसका खोने का आपको डर ना हो। आने पे खुशी होगी अच्छी बात है, पर जाने पे डर ना हो। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, बी सेफ, अपने पैसे को सेफ रखिए, सेफ एसेट्स में, एसेट क्लास में इन्वेस्ट कीजिए। प्रॉपर्टी देखिए, इक्विटी देखिए, डेट देखिए, बैंक एफ डी देखिए, पी पी एफ देखिए, जो आपको समझ में आता है आपके रिस्क एपेटाइट के हिसाब से वहां पैसा लगाइए। मेरे हिसाब से this is a very dangerous sign. अगर रशिया वाकई इसको बैन कर देती है तो you never know कि ये कहां से कहां तक टम्बल कर सकता है। उसके बाद सोच के देखिए कितनी वेल्थ खत्म हो जाएगी बाजार से। तो decision is all yours. Crypto currencies yes और नो, टाइप आउट कीजिए कमेंट सेक्शन में जाके कि क्या आप निवेश करते हैं, क्या आप निवेश अभी भी करना चाहेंगे, हाँ या ना। आपके कमेंट्स को पर्सनली पढ़ूंगा, पर्सनली उनको लाइक करने की कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और ऐसी लर्निंग वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को हिट कीजिए ताकि मैं और आप हमेशा से मिल सके और इस यूट्यूब फैमिली में एक और नया मेंबर ऐड हो सके। Thank you so much for joining my channel and thank you so much for watching this video. Take care, bye bye, जय हिंद।